नमस्कार दोस्तों वेलकम तू माई यूटीब चैनल विजयर्स पंकर जुलक्स आज मैं आपको कालिघर सकती पिट की जनकारे देने वाला हूं इससे पहले अगर आप भी तरह हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये तो सबस्क्राइब कर बेल आइकन दवाला है ताकि इस कालिघर मंदिर देवी कालि को समझ बिट एक परशेद हिंदू मंदिर है कालिघर मंदिर कलकता सर में होगली नदी पर एक पवित्र घाट है यह मंदिर गंगा नमर छोटी नहर के किनारे शृतित यह जो होगली नदी से जूटता है कहा जाता है कि कलकाता सब्ध काली घार सब्ध से ही लिया गया है मां काली घार से लेने के लिए देश भर से लोग यहां मंदिर आते हैं काली घार को भारत के क्यां सक्ति पिठो में से एक माना जाता है जहां सीव के दुरुद्ध तांदव के द्वारान सती के प्रिभिन यंग गिर गए थे और कालिघाट उस्तल का पटिन रित्त करता जहां सती के दाहिने पेर के यह मुठे गिरे थे वर्टमान में यहां मंदिर 19 सतावदी का है हलांकि इसका पंदरवी मो सतरवी सतावदी के बंगार के कुछ भक्ति साहित में संदर मिलता है माना जाता है कि कालिघाट मंदिर चंदर गुप्त द्युर्ट के समए सही अस्तितों में है मूल मंदिर एक छोटी जोप्री के याकार का धांचा था जिसे राजा मान सिंग न सोलवे सतावदी में बनवाया था वर्तमान संद्चन 1809 में सब्रम रोज चोद्री के मार्ग दर्शन में पूरी हुई मंदिर के मुखे मंदिर में देवी काली की एक अनुठी परतिमा है मा काली की वर्तमान मूर्ती दो संतों बर्मान नंदिक गिरी और अर्तमाराम गिरी द्वारा बनाई गई थी मुर्ती की तिन विस्ताल आखें और एक लंबी जीव और चार हाथ हैं जो सोने से बने हैं मंदिर में पुस्पो और मोरा किर्टी की टाइल से हैं जो इसे विक्तोरिया दुपरदान करती है इसके अलावा मंदिर में कुन्डू कुकर नामा के पवित्र तलाब है जो मंदिर परिस्तर के दक्षी में पुरू कोने में स्थित है इस तलाब के पानी को गंगा के समान पवित्र माना जाता है यसा माना जाता कि पानी में बच्चे के वर्दान को पुरा करने की सकती है अगर आप भी कुलकता के फर्षित काली घाट मंदिर की यातरा करना चाहते हैं तो यहां पोशने के साधन वाई मार्ग जो कुलकता वाई सेवा के माध्यम से बेंगलोर, मुंबाई, दिल्ली, खटना, चेनने, सहीत सभी पर्मुक सवरों से जुड़ा हुआ है और रेल मार्ग कुलकता के मुख्य तोर पर दो स्टेशन है सियालदा था हावर कुलकता रेल मार्ग के माध्यम से सभी पर्मुक पर्यसवरों से जुड़ा हुआ है और अंतराष्टे सड़क की भी सुविधा है तो दस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, कमेंट और स्टेर करें धन्यवाद